नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तुला राशि वालों, फरवरी और मार्च 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बदला, बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तुला वालों, आप पर चल रही है शनिदेव की ढैया और इस फरवरी के महीने में पहले समझते हैं ग्रहों की चाल क्या कहती है। केतु देव आपके धन भाव में रहेंगे। शुक्र, सूर्य, शनि और देवगुरु बृहस्पति आपके चौथे भाव में हैं। देखिए, आपके राशि के स्वामी आपके जो शुक्र हैं वो शनिदेव के साथ हैं और बुध देव आपके पंचम भाव में रहेंगे। मंगल देव सातवें भाव में हैं, यानी मांगलिक दोष बनाकर बैठे हैं। राहु अष्टम भाव में है, चंद्रमा बारहवें भाव में बैठे हैं। तो महीने की शुरुआत में थोड़ा संभल के, क्योंकि बन रहा है दुर्घटना योग और इस समय आपकी पुरानी बीमारी भी परेशान कर सकती है। हालाँकि हम शुरुआत में आपको डराना नहीं चाहते, लेकिन संभल के रहना बहुत आवश्यक है। फरवरी के महीने में आपके राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव, केंद्र का स्वामी होकर त्रिकोण में शनिदेव के साथ बैठकर केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बना रहे हैं। अब चार ग्रह एक साथ हैं सुख के स्थान में, तो ये चतुर्ग्रही राजयोग बन रहा है। ये आपके जीवन में बहुत ही खूबसूरत सा पल भी लेकर आएगा और व्यापारियों के लिए उन्नति के नए रास्ते भी खोलेगा। करियर में सफलता के प्रबल संभावना भी बनेगी, लेकिन थोड़ा सा संघर्ष भी देगा, लेकिन परिश्रम करने का आप पूरा प्रयास करें। लव रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहेगा, वैवाहिक जीवन अच्छा है और जो व्यापारी हैं उनके लिए आप एक नई नई योजनाएँ बनाएँगे, आगे बढ़ेंगे। लेकिन अब जानते हैं विस्तार से क्या होगा। तो सबसे पहले समझते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में। देखिए, करियर के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह समय आपके लिए बहुत मेहनत कराएगा, क्योंकि दसम भाव पर छह ग्रहों का प्रभाव होगा। अब चतुर्थ भाव में शुक्र, बृहस्पति, सूर्य, शनिदेव हैं और चार फरवरी को बुध भी वक्री अवस्था में चतुर्थ भाव में आ जाएँगे। अब यहाँ पर सप्तम भाव में इसके अतिरिक्त जो है मंगल भी हैं। अब दसम भाव पर प्रभाव डालेगा, जिसके कारण क्या होगा ना, नौकरी के मामलों में बहुत सावधानी आपको रखनी होगी और एकाग्रता यहाँ भंग नहीं होने देना है, फोकस को भंग नहीं होने देना, नहीं तो गड़बड़ियाँ होंगी। तो स्वयं पर नियंत्रण रखें, शांत रहें और किसी से बेवजह का व्यर्थ का वाद विवाद करना, बातचीत करना, इन सभी चीज़ों में आप मत पड़ें। जहाँ तक संभव हो किसी भी विवाद को मत बढ़ने दीजिएगा, नहीं तो परेशानी बढ़ जाएगी। चौदह फरवरी के बाद आपके कार्यों में मजबूती आएगी। फिर से एक बार आपका दिमाग एक्टिव रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सूर्य राशि परिवर्तन जैसे ही करेंगे आपके जीवन में एकदम से बदलाव आ जाएगा। जो लोग जॉब करते हैं उनका प्रदर्शन सर्वश्रेष्ठ रहेगा, आपको प्रशंसा होगी और इस समय हो सकता है आपको प्रमोशन मिल जाए।
अब जो बिजनेसमैन है, मंगल अपनी ही राशि सप्तम भाव में है। अब यहाँ पर व्यवसाय, खासकर अगर पार्टनरशिप में काम करते हैं तो फिर बेहतर वक्त है, आपको सफलता मिलेगी, कुछ नया करेगा। लेकिन दूसरी तरफ टीम वर्क करके अगर काम करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। 22 फरवरी को मंगल आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे। अब यहाँ पर राहु मंगल एक साथ अंगारक दोष बनाएंगे, तब थोड़ा ध्यान रखकर आपको आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा ना, मन में थोड़ी सी गड़बड़ी उत्पन्न होगी और यहाँ पर आप अनुचित चीज़ों का हो सकता है कि आप अनुचित चीज़ें हो जाएं और आप उनको लाभ उठा लें तो बाद में पछताना पड़े, तो थोड़ा सा ध्यान देना है। अब पंचम भाव में कुंभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं 21 फरवरी को मंगल, तो देखिए यहाँ पर क्या होगा ना कि आपके आमदनी जो है वो उसका लाभ होने के योग बनेंगे। अब यहाँ पर धन की बात करें तो फरवरी के महीने में थोड़े उतार चढ़ाव हैं, क्योंकि दूसरे भाव में केतु है। अब आप धन के पीछे भागेंगे और धन इतने मशगूल हो जाएंगे कि अपनों को समय नहीं दे पाएंगे, तो थोड़ा सा आप अपनों के लिए भी समय निकालें। सरकारी योजनाओं का बड़ा लाभ देगा केतु, तो अपने दिमाग का यूज कीजिए, आप अच्छा धन कमा पाएंगे। बिजनेसमैन है उनको भी बेहतर लाभ के योग बनेंगे। थोड़े खर्चे बढ़ेंगे लेकिन धन भी उसी लिहाज से आएगा। अब धन की प्राप्ति तो हो ही रही है, आप प्रसन्न भी हैं। और स्वास्थ्य की बात करते हैं तो इस महीने में थोड़ा सा जैसे छाती में दर्द, ठंड लगना, ये सभी चीज़ें हैं। और 22 फरवरी को चूंकि मंगल जैसे ही अष्टम भाव में आएंगे राहु के साथ, तब अचानक से थोड़ी समस्याएं जीवन में आएंगी जिससे आपको बचना होगा, जैसे कि चोट ना लग जाए, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, वाहन दुर्घटना वगैरह ना हो जाए, तो इन समस्या से आप बचिए और कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे बाद में पछताना पड़े, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। बात करते हैं आपके लव रिलेशनशिप और वैवाहिक जीवन की, तो आपके लिए अनुकूल वक्त है, क्योंकि दिल की हर बातें उनसे शेयर करेंगे और आपके बीच रिश्ता मजबूत होगा। बुधदेव चतुर्थ भाव में चार, चूँकि यहाँ पर बुधदेव आपके चार फरवरी को वक्री होंगे चार ग्रहों के साथ, तब ऐसे में एक दूसरे से आसानी से नहीं मिल पाएंगे, थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। और 21 फरवरी से आप में जो दूरी है, यहाँ पर शुक्रदेव देखिए गोचर आपके पंचम भाव में होगा, तो रिश्तों में प्यार और रोमांस भर जाएगा, आकर्षण महसूस होगा एक दूसरे के प्रति, और ज़्यादा से ज़्यादा उनसे मिलने के एक आपके उनसे उनके साथ समय बिताने के लिए आप बहुत ज़्यादा प्रयासरत रहेंगे। तो जो विद्यार्थी हैं उनकी बात करते हैं पहले, तो जो विद्यार्थी हैं उनके लिए देखिए आप जीवन में बैलेंस बनाए रखें, ज़रूरत से ज़्यादा भटकाव से बचिए, परिश्रम कीजिए, क्योंकि ये समय कठिन परिश्रम से आपको सफलता मिलेगा।
आपके अंदर जो एक चमक है वो बाहर आएगी, एक अलग पहचान मिलेगी। और अगर आप विदेश में जाकर पढ़ाई वगैरह करना चाहते हैं भविष्य में तो इसका भी लाभ आपको मिलेगा। थोड़ा सा समय मिलेगा, दोस्तों के साथ मस्ती मिलेगी, मस्ती में रहेंगे आप। पढ़ाई लिखाई पे फोकस करें, गायत्री मंत्र पढ़िए जिससे पढ़ा हुआ समय पे याद रहे और चीज़ें बेहतर हों। तो देखिए, अब बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन की। सबसे बड़ी ये है कि चतुर्थ ग्रही योग आपके परिवार चतुर्थ भाव में बैठा है, संतुष्टि का भाव यहाँ पे संतुष्टि नहीं मिलेगा। आपके पास सब कुछ है लेकिन भ्रम की स्थिति देगा। आपके जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं है लेकिन लगेगा फिर भी कुछ कमी है। माँ के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और यहाँ पर आपके जीवन में आपको माता पिता दोनों का ही ध्यान रखना चाहिए। एक्चुअली में भाई बहनों से आपको सुख मिलेगा। संतान को लेकर थोड़ी सी चिंता है, पर कोई खास यहाँ पे ध्यान मत, उतना भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, आप अपने दिमाग का इस्तेमाल कीजिए, सब कुछ बेहतर होगा। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। एक तो यहाँ पर आप शुक्र को बेहतर करें, ओम सुम शुक्राय नमः का जप करें या फिर एक ओपल स्टोन पहन लें शुक्रवार के दिन शाम के समय अपनी इंडेक्स फिंगर में, चांदी की अंगूठी में, और स्फटिक की माला भी आप पहन सकते हैं, उससे भी आपको लाभ होगा। रोज शाम में ओम संग शनैश्चराय नमः का जितना ज़्यादा जप करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको लाभ होने के योग बनेंगे। तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी है जो फरवरी के महीने की है। लेकिन अब बात करते हैं आपके लिए मार्च के महीने की क्या होगा। देखिए, मार्च के महीने में क्या होगा ना, अगर हम दो शब्दों में जानें तो मार्च का महीना तुला वालों आपके जीवन में थोड़ा सा उतार चढ़ाव लाएगा, क्योंकि जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए तो अच्छा वक्त है, लेकिन जो बिजनेसमैन है उनके लिए उतना अच्छा नहीं है। व्यापारियों को अपने वाणी में मिठास घोलना होगा, अपनी क्रोध पर काबू रखना होगा और कड़वाहट दूर रखना होगा, नहीं तो व्यापार में घाटा होगा आपके व्यवहार के कारण। यहाँ पर सब कुछ आपके व्यवहार पर डिपेंड करेगा। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा समय है, क्योंकि प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, आपके लिए ये चीज़ें बहुत अच्छी है और रोजगार के नए अवसर भी मिलेंगे। अब यहाँ पर सुख के घर में सूर्य तो क्या होगा, कुंभ राशि में है तो अपने घर पर ही दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके कारण क्या होगा, आपको सफलता मिलेगी। आप जॉब करते हैं तो प्रमोशन होने के योग हैं। यहाँ क्या थोड़ा सा धन खर्च होंगे, लेकिन स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा निगेटिव प्रभाव है। दूसरी तरफ सफलता हर क्षेत्र में तो है, कोर्ट कचहरी के मामलों में तेजी आएगी, भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन कोई आपके खिलाफ षड्यंत्र रच सकता है तो इसका भी ध्यान रखिएगा। मार्च के महीने में ये बहुत ज़रूरी है। हालांकि आपका मान सम्मान बढ़ेगा और वैवाहिक जीवन में मधुरता रहेगी, आप में संतुष्टि का भाव रहेगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए राहु मंगल एक साथ वृषभ राशि अष्टम भाव में है, तो कुछ न कुछ पारिवारिक जीवन में भी थोड़ा सा ध्यान देते रहिए, क्योंकि थोड़े से विपरीत चलेंगे। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।